हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार पुलिस में कांस्टेबल से लेकर दरोगा तक नई भर्ती के इंतजार लाखों अभ्यर्थी करते हैं। कांस्टेबल का फॉर्म ट्वेल्थ पर भरा जाता है तथा दरोगा वाले अभ्यर्थी ग्रेजुएट होने चाहिए। अभी आप हाल में देखे होंगे, एक दो दिन पहले मैंने आपको वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कांस्टेबल के भर्ती के बारे में। काफ़ी अभ्यर्थी बोल रहे थे कि सर दरोगा के भर्ती के बारे में क्या होगा। कांस्टेबल के भर्ती के बारे में मैं आपको एक अच्छी खबर भी बताया था, एक बुरी खबर भी बताया था, जो कि 11 महीने पहले मैं आपको बता चुका था। मैं अभी भी आप लोगों को बता रहा हूं कि आने वाला समय में जो न्यूज़ आने वाला है उसमें दरोगा में भी यही देखने को मिलेगा। ये पूरे एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि सभी खबर पर मैं नज़र बनाए रखता हूं, ठीक। और क्या-क्या अलग-अलग स्टेट में होता है पुलिस से रिलेटेड वो भी मैं ध्यान से देखता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये न्यूज़ में आज भी आया है। आज न्यूज़ में क्या है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। फिर बासठ हज़ार जो नई भर्ती के जो बार बार लोग ढिंढोरा पीट रहे हैं, सभी लोग की बासठ हज़ार आने वाला है एक साल में, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक। इससे आपको पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है। क्या बिहार पुलिस में भर्ती सीएसबीसी कांस्टेबल के पैंतीस हज़ार और बीपीएससी दरोगा के तेईस हज़ार पदों पर निकलेगी भर्ती, जाने योग्यता। ये साफ साफ लिखा हुआ है कि पैंतीस हज़ार कांस्टेबल और दरोगा के तेईस हज़ार पदों पर भर्ती निकलेगी। योग्यता आप लोग जानते हैं, कांस्टेबल के लिए ट्वेल्थ चाहिए, ग्रेजुएशन चाहिए दरोगा के लिए, ठीक। और ये आप देखिएगा इसमें ड्राइवर का भी पोस्ट होगा, जो कि पहले ही मैंने आपको बताया था। ये सात, सात दिसंबर दो हज़ार बाईस को आपको देखिएगा आज ही की सुबह अपडेट किया हुआ न्यूज़ है। वैसे आपको कल के भी न्यूज़पेपर में सेम न्यूज़ आपको निकला हुआ था। चलिए मैं आपको बता देता हूं पढ़कर सभी बातें। यहां पर आप देख सकते हैं कि बिहार पुलिस में आने वाले महीनों में कांस्टेबल, एसआई, एएसआई, हवलदार, कांस्टेबल, ड्राइवर के बासठ हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती होगी। यही सभी पद चरणवार तरीके से भरे जाएंगे। चरणवार तरीके कह दिया तो इसका मतलब कि आने वाले तीन से चार साल में आपका ये पद भरे जाएंगे। इनमें से पैंतीस हज़ार पद कांस्टेबल के हैं। इसमें कांस्टेबल के पैंसठ सौ पदों पर भर्ती के विज्ञापन इसी दिसंबर, जनवरी, दिसंबर या जनवरी माह में दी जाएगी। मैं आपको बता दूं कि अट्ठाईस उनतीस, ये दो दिन याद रखिएगा, अट्ठाईस उनतीस दिसंबर। अगर इसमें नहीं आया तो फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में आपको भर्ती आएगा। लेकिन टू द पॉइंट मैं आपको कांस्टेबल के लिए बता दे रहा हूँ, पैंसठ सौ वाला जो भर्ती अट्ठाईस और उनतीस दिसंबर, ठीक। अब आगे चलते हैं। भर्ती विज्ञापन दिसंबर या जनवरी माह में जारी की जाएगी, ये तो पहले से ही आपको बताया जा रहा है। पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों के मुताबिक दिसंबर के आखिरी या जनवरी में हर हाल में सिपाही के पैंसठ सौ रिक्त पदों पर बहाली की अधिसूचना केंद्रीय चयन सिपाही भर्ती बिहार, यहाँ देख सकते हैं सीएसबीसी द्वारा भेज दी जाएगी। नौकरियों में महिलाओं को पैंतीस परसेंट आरक्षण होगा, ये दिया हुआ है। अब पैंसठ सौ देखकर दिमाग एकदम झंझना गया। कल ही जब आ, वैसे तो परसों रात को ही ये मिल गया था, लेकिन जब कल ही हमने वीडियो बनाया था तो मैं आपको बताया था, कल या परसों मैंने वीडियो बनाया था, सो मैंने आपको बताया था कि ये जो पैंसठ सौ वाला है ना, ये सरकार की नीति जो लागू करने वाला था सरकार, आज से जो एक साल डेढ़ साल पहले लॉकडाउन में ही जो इनके द्वारा निर्णय लिया गया था और वो आपको काफ़ी देखिएगा तेज़ गति से लागू किया जा रहा है, उसका खमियाजा कौन भुगत रहा है? कांस्टेबल हम लोग जैसे अभ्यर्थी जो बनने की इच्छा रखते हैं, दरोगा हम लोग जैसे अभ्यर्थी जो बनने की इच्छा रखते हैं, ये ऊपर लेवल तक अभी नहीं पहुंच पाया है। ऊपर लेवल में भी हाथ लगाने की कोशिश हो रहा है, मैं आपको उस पर अलग से वीडियो अपडेटेड लाऊंगा, ठीक। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो क्या है कि पैंसठ सौ आखिर क्यों? हम लोग तो बारह हज़ार से पद की सूचना दिया गया था, आखिर पैंसठ सौ क्यों? मैं आपको इसी साल एक वीडियो बनाया था और बताया था कि सी एस बी सी अब भर्ती जो निकालेगा उसमें देखिएगा कांस्टेबल का बहुत कम पद मिलेगा। दरोगा के भी भर्ती में मैंने आपको बताया था, आज से मैं आपको वो वीडियो का लिंक भी दिखाऊंगा जो कि लगभग सत्रह सत्रह अठारह हज़ार लोग देखे थे। मैं आधे घंटे लाइव आया था और लाइव आकर आप सभी लोगों को जवाब दिया था कि इसका दुष्प्रभाव देखने को मिलेगा। आप लोगों का सभी का एक एक सवाल का जवाब मैंने दिया था, ठीक है। और वो आज देखने को मिल रहा है कि कांस्टेबल देखिए सिमट कर कितना पर आ गया, पैंसठ सौ पर। अब इसमें क्या, इसमें क्या है और आगे भी मैं आपको बता दूंगा कि क्या आयोग क्या इसमें आपको आयोग क्या सफाई देगा, उसको तो जितना भर्ती जाएगा उतना ही भर्ती निकालेगा। इसमें अलग-अलग विभाग का है और विभाग भी किससे जुड़े रहते हैं तो भाई मंत्री से, और मंत्री पैसा जब आवंटन करेंगे, जब वो नई नियुक्ति जो आता है उसमें नए पद सृजित करेंगे तभी तो भर्ती वो विभाग भी आपको जितना विभाग तो भेज देगा पद, कितना पद खाली है। आज भी आप सबको पता है कि एक लाख, लगभग एक लाख भर्ती करना है दरोगा वरोगा कांस्टेबल डीएसपी सब मिलाकर, जिसमें कांस्टेबल के पद लगभग ज़्यादा है। लेकिन क्या उतना कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। लेकिन जितना करने की क्षमता है उतना तो कर दीजिए, लड़कों का भला हो जाएगा। लड़के इंतजार कर रहे हैं बेचारे, उनका उम्र जा रहा है, ठीक। अब यहाँ पर देख सकते हैं क्या है कि BPSSC Bihar police subordinate service commission जो है, जो बीपीएसएससी दरोगा के एग्जाम लेता है, तेईस हज़ार पदों पर भर्ती निकलेगा। क्या तेईस हज़ार पद पर भर्ती निकलेगा? ये चार से पाँच साल का योजना बता रहे हैं तेईस हज़ार पदों पर, लेकिन एक बार में लिख दिया गया, लड़के खुश हो जाएंगे, तेईस हज़ार भर्ती आ रहा है, कुछ नहीं आ रहा है, घंटा तेईस हज़ार भर्ती आएगा आपका, एक साल में कभी इतना भर्ती आएगा ही नहीं, क्योंकि इतना का ट्रेनिंग देने का क्षमता ही नहीं है। ट्रेनिंग देने का बाईस सौ का क्षमता है अभी दरोगा का बिहार में। अब आगे देखते हैं, इसके अलावा C S B C constable driver के नौ हज़ार पदों पर भर्ती निकलेगा। अब कांस्टेबल ड्राइवर के नौ हज़ार पद लोग सुनकर एकदम गदगदा गए होंगे, नौ हज़ार पद, अरे भैया नौ हज़ार पद पर कभी नहीं भर्ती निकलने वाला है ड्राइवर का। ये नौ हज़ार पद दो से तीन साल में भरे जाएंगे, जो कि मैं बार बार आपको बताता हूँ, क्योंकि कांस्टेबल ड्राइवर का एक आपको एक साल में देखिएगा लगभग दो हज़ार के करीब भर्ती आपको लेने की क्षमता है, क्योंकि ट्रेनिंग भी तो देना पड़ता है ना आपको। ऐसे तो है नहीं कि भर्ती बस ले लो, ट्रेनिंग नहीं देना है, ट्रेनिंग भी देना पड़ता है। आप देखते हैं दरोगा कहीं भर्ती अभी तक जो पुराना वाला है वो ट्रेनिंग चल रहा है, अभी जो नए वाले दरोगा है उनको भेजा जाएगा, कांस्टेबल का कब भेजा जाएगा उसका भी मैं इसी में न्यूज़ आपको दे दूंगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर एएसआई और हवलदार के पदों पर प्रमोशन से भरा जाएगा। एएसआई हवलदार पद प्रमोशन से ही भरे जाते हैं, लेकिन एएसआई में एक स्टोनो का पद होता है। बहुत दिन से लड़के इंतजार कर रहे हैं कि एएसआई का कब भर्ती आएगा, कब भर्ती आएगा, कितने साल से भर्ती नहीं आ रहा है। बताइए, उनका उम्र खत्म हो जाएगा, पच्चीस साल उम्र दिया जाता है, उम्र खत्म हो जाएगा, नहीं आएगा भर्ती तो फिर वो क्या करेंगे, फिर तो उनके हाथ में नहीं ना होगा। लॉकडाउन के चलते ऐसे ही उम्र प्रभावित हो चुका है। तो ये बस लड़कों पर एक तरह से देखा जाए, नए नए अभ्यर्थी के लिए और पुराने लड़कों के लिए एक आपको समझिए कि अभिशाप ही साबित हो रहा है, ठीक। बिहार में जल्द ही नए पदों पर सृजन के प्रस्ताव कैबिनेट को भेजा जाएगा। नए पद के सृजन का प्रस्ताव कैबिनेट को भेजा, कैबिनेट को नहीं पता है। बार बार गांधी मैदान से नीतीश कुमार जी आकर चिल्ला चिल्ला कर बोलते हैं कि हमको इतना लाख भर्ती करना है, इतना लाख भर्ती करना है। ये पैंसठ सौ ही पद आपको विभाग से मिला है और हमको दे देते, हम दो दिन में पद निकाल कर दे देते कितना कितना और विभाग में खाली है, है?
हजारों पद की संख्या में खाली। हम लोग आरटीआई नहीं डालते, हम लोग को जानकारी है ना, हम लोग जानकारी है, सब डाटा निकलता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट का, बिहार गवर्नमेंट का पढ़ते हैं, एक एक चीज़ पढ़ते हैं, कंपेयर करते हैं और स्टेट से। बस ये बोल देना कि पैंतीस परसेंट महिलाओं के लिए हो चुका है बिहार, पूरे भारत में टॉप है महिलाओं के मामले पर। भैया महिलाओं ही आपके कपार पर चढ़कर नाचने लगेगी। इस बात को जब जानेंगे ना पूरा दिमाग में घुस जाएगा कि हमारे साथ ही छलावा हो रहा है। क्योंकि आप एक बात कहिए कि दस हज़ार पोस्ट है, मान लीजिए मैं ये थोड़ा एक्स्ट्रा आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं बताना चाहिए मुझे, दस हज़ार पोस्ट है, इसमें से पैंतीस परसेंट महिला अभी महिला है और इसको पूरा आपको बिहार में कि सबसे अधिक बिहार में परसेंटेज है महिलाओं का। अगर यही हमको जरूरत है एक लाख का, और एक लाख में अगर पैंतीस हज़ार महिलाओं को निकाला जाए तो यहाँ पर कितना हो जाएगी, पैंतीस हज़ार महिला हो जाएंगी। तो क्या ये ज़्यादा है कि ये ज़्यादा है? सो महिलाओं को भी समझना चाहिए कि ये बस ढंढोरा पीटा जा रहा है। पैंतीस परसेंट अपने आरक्षण लागू किया, कोई इसका विरोध नहीं किया जा रहा है, कोई विरोध नहीं हो रहा है। लेकिन क्या भर्ती में कटौती करना चाहिए? ये कम से कम सोचना चाहिए। पढ़ने वाले स्टूडेंट भी सोच सकते हैं, अनपढ़ भी सोच सकते हैं कि भर्ती में कटौती होगा तो उसका प्रभाव किस पर पड़ेगा, अभ्यर्थी पर ही पड़ेगा ना। बेचारे गरीब घर के लड़के कांस्टेबल बनते हैं, दरोगा बनते हैं, कोई जेठमलानी का बेटा नहीं आ रहा है या कोई टाटा अंबानी का बेटा नहीं आ रहा है इसमें दरोगा बनने के लिए, ठीक। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि C S B C constable के पैंसठ सौ पदों पर निकालने वाली है भर्ती। अब पैंसठ सौ पैंसठ के लिए ये इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट का आपको पैंसठ सौ मत समझ रहे हैं, ये समझ रहे हैं आप, ये आपको लग रहा होगा कि ये बहुत बड़ा भर्ती है, हमें लग रहा है कि ये बहुत ही छोटा भर्ती है। और ये क्यों छोटा भर्ती है? जब कॉन्ट्रैक्ट पर बहाली हो रहा है, पाँच हज़ार कांस्टेबल इसी साल जब मिल जाएंगे उनको कॉन्ट्रैक्ट पर दो साल के लिए, तो क्यों आपको पाँच हज़ार सीट इसमें से जोड़ दीजिए। पैंसठ सौ में अगर पाँच हज़ार आप सीट जोड़ते हैं, इसमें जोड़ दीजिए, ये जोड़ दीजिए, देखिए पाँच ग्यारह हज़ार, साढ़े ग्यारह हज़ार के पद, पाँच हज़ार घटा दीजिए, दो साल के लिए मिल चुके हैं कॉन्ट्रैक्ट पर, दरोगा भी मिल चुका है तो दरोगा में भी भर्ती देखिएगा कम ही आएगा। तो ये होता है, सच्चाई नहीं बताएंगे लोग, आपको सच्चाई से गुमराह करेंगे, बस बेचने के चक्कर में लगे हुए हैं, कुछ भी बेच दो, ठीक। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ, जो ये अठारह वर्ष मिनिमम है, ये प-, ये पच्चीस वर्ष है, तो कम से कम हम लोग का लड़ाई इस बात के लिए है कि इस बार जो लड़कों का एज खत्म हो रहा था उनको एज में छूट मिले एक साल तक, और जो नए अभ्यर्थी इस फॉर्म का इंतजार करें, क्योंकि उनका भी आपको एक तरफ से प्रहार ही हो रहा है, क्योंकि वो तो ट्वेल्थ पास हो चुके हैं इस समय, और अगर कट ऑफ डेट जो पासिंग डेट अगर जनवरी रखता है तो वो फॉर्म नहीं भर पाएंगे। तो समस्या दोनों तरफ है। तो सी एस बी सी को इस बात को समझा, समझाना चाहिए, विभाग को समझाना चाहिए कि भर्ती जब निकाले तो दोनों को समस्या सुने। अब आते हैं एस I भर्ती पर। एस I वाले अभ्यर्थी बड़ी खुश होंगे कि हमारे साथ ऐसा नहीं होगा, कांस्टेबल वाले अभ्यर्थी के साथ होता है। मैं अभी आपको बोल दे रहा हूँ, ये वीडियो एकदम रिकॉर्ड करके एकदम डाउनलोड करके रख लीजिए, आप लोग के साथ भी ऐसा ही होगा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट पर दरोगा के लोग बहुत से मिल चुके हैं, बहुत से लोग दरोगा पर कॉन्ट्रैक्ट पर मिल चुके हैं। और आप देखिएगा ना तो आपका आँख से आंसू आएगा, ये कहेंगे कि आह अगर पाँच और भी सीट रहता तो हमारे भी भर्ती में हो जाता, कम नंबर थोड़ा अगर आता है तो अफसोस होता है। ये मैं आपको बताता हूँ, जो भी बताता हूँ एकदम समझिए कि ऑथेंटिक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं आपको बार बार जो भी आपको कॉन्ट्रैक्ट पर बहाली के लिए नोटिफिकेशन आता था, मैं आपको बताता था कि देखिए इसका आपको अभिशाप साबित होने वाला है, क्योंकि जब लड़के मिल जाएंगे, जब उनको मिल जाएंगे, उनको मिल जाएंगे कि अरे यार कम ही पैसे पर हमको दरोगा मिल जा रहा है, ट्रेनिंग किए हुए, ट्रेनिंग भी नहीं देना है, कांस्टेबल मिल जा रहा है, तो हम काहे ना कॉन्ट्रैक्ट पर रख लेंगे, जब भी मन तब उसको हटा देंगे, दबे मन तबे दबाव डालकर केस में हम कोई भी बदलाव करवा सकते हैं। अब एक बात बताओ, आप लोग भर्ती हुए, ठीक, मैं आपको हाइपोथेटिकली यहाँ पर बता रहा हूँ, आप भर्ती हुए, ईमानदारी पूर्वक आपने दरोगा के एग्जाम दिया, दरोगा में क्वालिफाई होंगे। आप गरीब के केस देख रहे हैं, मान लीजिए उसका उत्पीड़न का केस है या कुछ भी केस है, तो आप ईमानदारी पूर्वक अपना गरीबी याद कर तो केस लिखिएगा ही लिखिएगा, उसका साथ दीजिएगा। लेकिन वही अगर कॉन्ट्रैक्ट का कोई है जो बीस साल पच्चीस साल जॉब कर चुका है, डायरेक्ट ऊपर से फ़ोन आएगा, देखो जी ये है, हटा दो केस। अब उसको क्या है, उसको थोड़े ना कुछ मतलब ज़्यादा दिक्कत है, वो तो शुरू से ही वही काम कर रहा है, वो हटा देगा, बात खत्म। गरीबों के साथ अन्याय हुआ, गरीब लड़कों के साथ अन्याय हुआ, गरीब आदमियों के साथ अन्याय हो रहा है, गरीब लोगों के साथ, प्रजा के साथ अन्याय होगा। सो इसीलिए मैं इसको शुरू में ही विरोध किया था इस बात के लिए कि शुरू में विरोध करना चाहिए और सब लोगों को विरोध करना चाहिए। लेकिन आप देखिएगा कोई भी उस समय के यूट्यूब पर बहुत कम ही लोग मिलेंगे, जो टीचर मिलेंगे पटना के बहुत कम मिलेंगे जो कि इस बात के लिए आवाज़ उठाए। कोई नहीं आवाज़ उठाया। सब ग्रुप डी एनटीपीसी में था कि ग्रुप डी का आएगा, एनटीपीसी का आएगा। लेकिन भाई अपने बिहार को भी तो देखना है, क्या बिहार के लिए आप नहीं तो कहीं की क्षमता नहीं है आवाज़ उठाने का, डर लगता है बिहार के लिए आवाज़ उठाने पर। आज भी तो ये नोटिस चल रहा है, आज भी ये नोटिस पर काम हो रहा है, तो इस नोटिस के लिए आपको आवाज़ उठाना चाहिए। देखिए मैं लाइव आया था और वही देखिए सभी चीज़ मैं लाइव आया था, लाइव डे कराया था। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि संविदा पर बहाली, और मैं बार बार दो साल तीन साल से ही बोल रहा था कि अगर पुलिस विभाग में संविदा पर बहाली आ गया तो समझिए ये भी विभाग हम लोग के हाथ से निकल जाएगा, यानी कि आप लोगों के हाथ से निकल जाएगा। हमको कोई पुलिस में जाकर नहीं ड्यूटी करना है, आप लोगों के हाथ से निकल जाएगा। और यही हुआ। आप देख सकते हैं कि ये बासठ हज़ार बहाली का बड़ी जो जो ढिंढोरा पीटा जा रहा है, जैसे कि एक ही साल में आ जाएगा। अगर आप लोगों को नहीं बिलीव होगा तो ये वाला मेरा वीडियो निकाल कर देख लीजिएगा। ग्यारह महीना पहले ही मैंने आपको ये बता दिया था कि कांस्टेबल का भी भर्ती घटेगा, दरोगा का भी भर्ती का यही होगा, अगर इसका विरोध नहीं किया जाता है और सरकार इसको वापस नहीं लेता है तो। लेकिन सरकार तो 2015 से ही मनसा बना चुका था, 2015 से ही अंदर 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 समझिए कि विश्वाघात हो रहा है लड़कों के साथ। अब ये कहिएगा कि सर ये मतलब का हम लोग इस पर क्या कर सकते हैं या क्या कर सकते हैं, सब आप ही के हाथ में है। अब सोच लीजिए क्या करना है क्या नहीं करना है, बस आप ही के हाथ में है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो आपको पैंसठ सौ है नई भर्ती है, ये कब तक दिखाई देगा, तो उससे पहले ये देख लीजिए कि जो चौरासी सौ पंद्रह वाले में यहाँ पर देख सकते हैं कि बयासी सौ अड़तालीस जो अभ्यर्थी नवनियुक्त किए गए हैं, उसमें से आप देखिएगा तो ये देखिए कि इनका जो ट्रेनिंग है, ये देखिए नवनियुक्त सिपाहियों का पंद्रह दिसंबर से ग्यारह स्थानों पर शुरू हो जाएगा ट्रेनिंग। लगभग बारह ऊपर होता है, लेकिन ये ग्यारह स्थान पर शुरू किया जा रहा है, ठीक, उनका ट्रेनिंग शुरू हो जाएगा। तो पंद्रह दिसंबर से ट्रेनिंग शुरू हो जाएगा चौरासी सौ पंद्रह वाले अभ्यर्थियों का। ये यहाँ से आप न्यूज़ देख सकते हैं और अलग-अलग वाहिनियों में होगा, अलग-अलग जगह पर। सो उसका तो विस्तृत जानकारी मैं पहले एक वीडियो में आपको दे चुका था। अब यहाँ पर है कि क्या इस भर्ती की तैयारी के लिए क्या योजना बनाना चाहिए, ठीक है। कंपटीशन टफ होगा, सीट दरोगा का चाहिए या कांस्टेबल के चाहिए, मेहनत करना पड़ेगा, ठीक। दरोगा के लिए खासकर पर मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। पीटी पास हुई है, फिर मेंस पास हुई है और फिर उसके बाद आप देखिएगा फिजिकल पास हुई है, तब जाकर मेरिट लिस्ट बनता है। और पीटी और मेंस का आप सम्मिलित रूप से तैयारी कीजिएगा तभी जाकर स्कोर कर पाइएगा। पीटी में सौ क्वेश्चन पूछा जाता है, दो घंटे का समय होता है, जिसमें करंट अफेयर लगभग बीस से पच्चीस होता है, पाँच क्वेश्चन मैथ का होता है, बाकी जीके जीके का क्वेश्चन होता है, साइंस का भी बीस से पच्चीस क्वेश्चन होता है। फिर मेंस में आप देखिएगा, आप कभी भी पीटी की तैयारी करें तो टारगेट यही रखें कि अस्सी प्लस हम स्कोर कर पाए। जैसे जिस तरीके से कंपटीशन बढ़ रहा है आप देखिएगा कि कहीं ना कहीं कटअप बढ़ता है, कितना भी हार्ड क्वेश्चन है। फिर आप देखिएगा कि उसके बाद उसके बीस गुना रिजल्ट दिया जाता है किसके लिए, मेंस के लिए, और उनका मेंस लिया जाता है। फिर उसके बाद जो मेंस में छः गुना रिजल्ट दिया जाता है फिजिकल के लिए, और फिर मेरिट लिस्ट बनता है। मेंस में दो पेपर होते हैं, पहला पेपर हिंदी का पेपर होता है जो कि थर्टी परसेंट स्कोर कर दीजिए, हिंदी का है समान पासिंग हो जाएंगे, इसमें कोई देर राय नहीं है। दस पंद्रह लेक्चर है, अभी भी अभी भी सब वही लोग देख कर जाते हैं, अच्छा सा स्कोर कर कर आते हैं एट्टी प्लस। दूसरा है आपको कि समान अध्ययन का पेपर होता है जो कि सौ क्वेश्चन होता है, उसमें दो सौ नंबर का होता है। पीटी भी 200 नंबर का होता है, सौ क्वेश्चन पूछा जाता है, दो घंटे का समय होता है, नेगेटिव जीरो पॉइंट टू अंक होता है। इसमें इसमें भी आपको 80 प्लस आपको टारगेट कर कर चलना होगा अभी से ही, मतलब कि जब पीटी में पास हो जाइएगा तो इसमें आपको टारगेट वहीं कर कर चलना होगा। तो पीटी और मेंस का सम्मिलित तैयारी कीजिएगा तो कहीं ना कहीं आपका तैयारी जो होगा एटी परसेंट पीटी के साथ ही मेंस का भी तैयारी हो जाएगा। फिर जब समय मिलेगा तो सिर्फ मेंस का आप लोगों को सेट लगाना पड़ेगा। इसलिए मैं बोलता हूँ कि कम से कम बेसिक और लूसेंट और क्राउन देखते रहिए, आज भी उसका कोई तोड़ नहीं है। बहुत लोग आपको छलावा में छलाएंगे कि इतना पीटी पास होने के लिए लूसेंट क्राउन काफ़ी है। मैं आपको बताता हूँ ना, मैं आपको क्वेश्चन दिखा भी दूंगा। हाँ, कुछ क्वेश्चन जो है आपके दिमाग से खेलता है, कुछ क्वेश्चन जैसे सामाजिक विज्ञान से आ गया, साइकोलॉजी से क्वेश्चन आ गया, तो वो आपको प्रैक्टिस के ऊपर है कि आप कितना प्रैक्टिस सेट में प्रैक्टिस क्वेश्चन लगाए हुए हैं और कितने अच्छे तरीके से क्वेश्चन को टेकल कर रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। बाकी दरोगा की नई भर्ती के इंतजार कर रहे हैं तो दरोगा की नई भर्ती जनवरी के फर्स्ट वीक सेकेंड वीक में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि चौबीस तारीख को दरोगा के लिए भी नोटिस गया था, चौबीस आपको नवंबर को देखिएगा अलग अलग विभाग में। अभी उसका रोस्टर से क्लियरेंस अभी नोटिस नहीं आया, जैसे ही नोटिस आएगा मैं स्पेशल वीडियो बनाकर बताऊंगा कि दरोगा के कितने भर्ती पर आया है और कितना भर्ती आपको देखने को मिल जाएगा, बी पी एस एस सी कितना भर्ती आपको कंडक्ट कराएगा। ठीक, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। मैं जान रहा हूँ आप लोग के भी मन में गुस्सा होगा, पर इत्मीनान से, धैर्य से सब चीज़ काम करना है, शांति से सरकार से हम लोगों को अपना बात मनवाना है और कहीं ना कहीं सरकार के पास ये बात जरूर पहुंचाना है कि ऐसा मत कीजिए, क्योंकि गरीब घर के लड़के ही आते हैं, अगर उनके पेट पर लात मारिएगा, उनके अगर पढ़े हुए लड़के अगर बाहर चले जाते हैं तो फिर बिहार का विकास नहीं हो पाएगा। और बिहार का विकास करना है तो कहीं ना कहीं वैसे लोगों की ज़रूरत है, और वैसे लोगों की ज़रूरत तभी होगा जब यहाँ पर भर्ती बड़े स्तर पर होगी। ठीक, बाकी ये जो बासठ हज़ार है ये आपको तीन से चार साल में भर्ती होने वाला है, मैं अभी बोल देता हूँ, आप देखिएगा लगातार यही होने वाला है। ठीक, वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।